एक तरफ ईडी अपनी शक्ति का प्रदर्शन करने हरियाणा चुनाव से पहले पूर्व हरियाणा सीएम के घर पहुंचती है, वहीं दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट में ईडी की शक्तियां छीन ली जाती है। जहां एक तरफ प्रवर्तन निदेशालय ने हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा और Emaar and MGF development limited समेत और कई आरोपियों से जुड़े मनी लॉन्ड्री केस में 834 करोड़ रुपए की संपत्ति जब्त कर लेती है, तो वहीं दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ईडी को खूब फटकार लगाते हुए आदेश पारित करता है और सुनवाई के दौरान कहा, सुप्रीम कोर्ट कहता है कि इकबालिया बयान को मानने से साफ मना करती है। दोस्तों, चुनाव से पहले मोदी सरकार का पूरा खेला ही बदल कर रह गया है। पूरा मामला बताएंगे आपको इस वीडियो में, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और साथ में अगर अभी तक आपने the kantap को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरन पहले सब्सक्राइब भी कर डालें। नमस्कार, स्वागत है आपका the kantap में, मैं आपके साथ गेटी भाव्या। झारखंड में बाजी मारने के बाद भी मोदी सरकार के इशारों पर चलने वाली आरोपित ईडी वहां तो हारी ही, साथ ही में खुद भाजपा हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री को सरकारी एजेंसी के द्वारा फंसाने की साजिश में वो खुद हरियाणा हारने के कगार पर पहुंच गए हैं। मामला धीरे-धीरे कैसे मोदी सरकार के हाथों से फिसलता जा रहा है आपको बताते हैं। बीजेपी की सबसे ताकतवर हथियार माने जाने वाली आरोपित ईडी सीबीआई और उस ईडी के सुप्रीम कोर्ट ने हाथ बांध दिए हैं। हेमंत सोरेन के सहयोगी प्रेम प्रकाश को मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में जमानत देते वक्त सुप्रीम कोर्ट ने जो टिप्पणी की वो अभी चर्चा में खूब आ गई है, क्योंकि इनका मामला देश के तमाम विपक्ष को हल्की राहत और भाजपा को तनाव में डाल दिया है। कारण, सुप्रीम कोर्ट ने ईडी के प्रेम प्रकाश मामले में सामने जो आरोपी है उनकी ओर से दिया गया इकबालिया बयान मानने से साफ-साफ इनकार कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने आरोपी को जमानत देते हुए व्यक्तिगत स्वतंत्रता के सिद्धांत पर जोर दिया और कहा कि जमानत नियम है और जेल को अपवाद बताया। जहां एक तरफ दोस्तों सीबीआई ने हरियाणा के पूर्व सीएम भूपेंद्र हुड्डा के 834 करोड़ की रुपए की संपत्ति मनी लॉन्ड्री केस में जब्त कर ली, वहीं दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ने ईडी का सबसे हथियार ही छीन लिया। आसान भाषा में समझें तो सुप्रीम कोर्ट के आदेश का मतलब यह था कि कोई शख्स अगर किसी मामले को लेकर पहले से ईडी की हिरासत में है और ईडी उससे किसी दूसरे मामले को लेकर पूछताछ करती है और उसे कोर्ट में सबूत के तौर पर प्रस्तुत करती है, तो दूसरे मामले में दिए गए इकबालिया बयान को सबूत नहीं माना जाएगा, क्योंकि ये नहीं कहा जा सकता कि उस शख्स ने स्वतंत्र इच्छा शक्ति से वो बयान दिया है।
सुप्रीम कोर्ट ने फैसले में यह भी कहा कि ऐसी स्थिति में अगर याचिकाकर्ता के इकबालिया बयान को सबूत माना गया तो ये साक्ष्य अधिनियम की धारा 25 का उल्लंघन होगा, साफ साफ उल्लंघन होगा। तो सुप्रीम कोर्ट ने आरोपी के इकबालिया बयान को अस्वीकार करते समय पीएमएलए की धारा 50 का भी जिक्र किया। ये धारा कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर 1908 के तहत ईडी के निर्देशक को वही शक्तियां देती है जो एक सिविल कोर्ट के पास होती है। इस धारा के तहत ईडी किसी को भी किसी को भी समन भेज सकती है और पूछताछ के लिए उपस्थित होने का आदेश भी दे सकती है, शपथ पत्र पर बयान ले सकती है और उसे कोर्ट में सबूत के तौर पर पेश भी कर सकती है। यानी इस धारा के तहत ईडी जो भी कार्यवाही करती है उसे भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ तिरानवे और धारा 228 के अर्थ में न्यायिक कार्यवाही माना जाता है। चूंकि प्रेम प्रकाश मनी लॉन्ड्री के किसी अन्य मामले में हिरासत में हैं और उन्होंने इकबालिया बयान किसी दूसरे मामले में दिया है, इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने उसे अस्वीकार कर दिया। दोस्तों, ये साफ तौर पर मोदी सरकार के लिए काम करने वाली ईडी, सीबीआई जितनी भी जांच एजेंसी है, जो आरोप लगते आते हैं उस पर साफ-साफ एक तरीके से खूब जोर का तमाचा है। वहीं हरियाणा में लोकसभा को लेकर कई बड़े राजनीतिक सलाहकार मान रहे हैं कि बीजेपी अपने हार की वजह से पहले ही खुद डरी हुई है, जिसकी वजह से माना जा रहा है कि ईडी ने अपने हाथ वहां के पूर्व मुख्यमंत्री की संपत्ति पे खोल दिए हैं। हालांकि बात 2009 की थी, लेकिन आज 2024 विधानसभा चुनाव, हरियाणा के विधानसभा चुनाव से पहले ईडी को अचानक याद आता है कि एक आरोपी तो यहाँ हरियाणा में भी बैठा हुआ है जो विपक्ष का पूर्व मुख्यमंत्री रह चुका है। हालांकि आपको बताते हैं कि ईडी की जांच में पता क्या चला है। ईडी की जांच शुरू हुई तो उन्हें मालूम हुआ कि एमआरएमजीएफ लैंड लिमिटेड ने सत्ताईस दशमलव तीन शून्य छह एकड़ जमीन के लिए किसानों के साथ छह एंटीडेटेड डेवलपमेंट एग्रीमेंट साइन किए थे और इस समझौते पर अप्रैल 2009 की झूठी तारीख लिखी गई थी, लेकिन असल में 2010 में वो सिग्नेचर्स किए गए थे। वहीं ईडी को जांच में आगे ये भी पता चला कि इन तथाकथित इन तथाकथित सहयोगी समझौतों को इस तरह से गढ़ा गया था कि ऐसा लगे कि ये भूमि अधिग्रहण नियम अठारह सौ चौरानवे या कहें लैंड एक्विजिशन एक्ट 1894 सॉरी की धारा चार के तहत अधिसूचना से पहले किए गए थे, ताकि डीटीसीपी के लाइसेंस प्राप्त करने में आने वाली जटिलताओं से बचा जा सके। एमआरएमजीएफ लैंड लिमिटेड ने पच्चीस दशमलव आठ आठ सात एकड़ जमीन के लिए लाइसेंस हासिल किया, जिसका वर्तमान मूल्य एक हजार दो सौ उनतीस दशमलव सत्रह करोड़ रुपए आप कह सकते हैं कि होगा अभी। ईडी की जांच से संकेत मिलता है लेकिन कि हुडा के लिए भूमि अधिग्रहण का वास्तव उद्देश्य नहीं था। इसके बजाय ये प्रक्रिया किसानों को अलग-अलग समझौतों के बहाने बिल्डरों को अपनी जमीन बेचने के लिए दबाव डालने की एक योजना थी, जिसमें अधिग्रहण की कार्यवाही का खतरा भी था। अब हालांकि इस आरोप के लिए भूपेंद्र हुडा के तरफ से कोई बयान अभी तक पारित नहीं हुआ है, जारी नहीं किया गया है, लेकिन विपक्ष मोदी सरकार पर कार्यरत सरकारी एजेंसी से सवाल पूछते दिख रहे हैं कि चुनाव से ठीक पहले आखिर कैसे हर बार हर बार चुनाव से ठीक पहले इन सरकारी एजेंसियों को विपक्ष के भ्रष्टाचार की याद कैसे आ जाती है। बाकी सुप्रीम कोर्ट के ने जिस तरीके से ईडी के पर काट दिए हैं, उस पर आप क्या सोचते हैं दोस्तों? अपनी राय हमें इस मुद्दे पर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और खासकर इस रिपोर्ट पे तो अपनी राय जरूर रखिएगा। बाकी रिपोर्ट पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कीजिए। फिर मिलते हैं देश दुनिया के तमाम खबरों के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए the Kantap. धन्यवाद।